नमस्कार मित्रों, online study channel wisdom study classes में आपका स्वागत है। आज हम एनसीईआरटी भाग दो के पहले पाठ सूरदास को ले रहे हैं। पहले हम देखेंगे कवि का परिचय और फिर पद्यांशों की व्याख्या समझेंगे। सूरदास जी का जन्म चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में मथुरा के निकट रुनकता में हुआ था। कुछ विद्वान दिल्ली के पास स्थित सीही को इनका जन्म स्थान मानते हैं। आपकी मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में हो गई। पारसौली ग्राम, जिला मथुरा, उत्तर प्रदेश में। पिता का नाम था पंडित रामदास और गुरु का नाम था वल्लभाचार्य। आप सगुण भक्ति शाखा में कृष्ण भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। आपने ब्रह्म के सगुण रूप पर पद्य लिखे। श्रीनाथ मंदिर में अधिकांश समय आपने बिताया जीवन का। ब्रज भाषा में साहित्य रचनाएं की। कृष्ण की बाल लीलाओं और कृष्ण की अन्य लीलाओं का अत्यंत मनोहारी चित्रण आपके पद्यों में, आपके पदों में मिलता है। आपकी प्रमुख रचनाएं हैं सूर सागर साहित्य लहरी और सूर साराबली। इस दोहे से आप याद कर सकते हैं। साहित्य लहरी, सूर सागर सूर की सारावली, श्री कृष्ण जी की बाल छवि पर लेखनी अनुपम चली। थोड़ा प्रसंग जान लीजिए कि उद्धव को श्री कृष्ण ने गोपियों के पास भेजा कि वे जाकर के उन विरह में व्याकुल गोपियों को वैराग्य का ज्ञान दें, योग का ज्ञान दें, ताकि उनका मन सगुण प्रेम से अलग होकर के वैराग्य में लगे। लेकिन गोपियां उल्टे उद्धव को ही समझा रही हैं और कह रही हैं, उद्धव तुम हो अति बड़भागी, कि उद्धव आप अत्यंत भाग्यवान हैं जो आपको किसी से प्रेम नहीं हुआ। आप कृष्ण के पास रहते हैं, उनके सखा हैं, लेकिन कृष्ण से भी आपको प्रेम नहीं हुआ। अपरस रहत सनेह तगा तैं, अपरस का मतलब अछूते रहते हैं। स्नेह के धागे से, तगा धागा, स्नेह स्नेह, आप स्नेह के धागे में बंधे नहीं, किसी से प्यार नहीं किया, आपके मन में कोई प्रेम पैदा नहीं हुआ और आपकी स्थिति कैसी है? कमल के पत्ते की तरह, पुरइन पात यानी कमल के पत्ते की तरह है जो जल के भीतर रहता है लेकिन जल का दाग उस पर नहीं लगता। और आपकी स्थिति उस तेल लगी गागर की तरह है जिसको अगर पानी में डुबोया जाए तो पानी की एक बूंद भी उस पर नहीं लगती। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, प्रेम की नदी, प्रीति की नदी में पाँव यानी पैर न बोरियो, नहीं डुबोया। आपने प्रेम की नदी में अपना पैर भी नहीं डाला। और दृष्टि न रूप पगा परागी, और आपकी जो नज़र है, दृष्टि है, वो किसी रूप में, रूप पर, किसी सौंदर्य पर अटकी नहीं। सूर गोपियां कह रही हैं कि हम अबला हैं, स्त्रियां हैं, अत्यंत भोली भाली हैं, लेकिन हमारा प्रेम उस तरह का है जैसे कि कोई चींटी, चांटी यानी चींटी, किस जैसे कि चांटी गुड़ यानी गुड़ में चिपट जाती है, लिपट जाती है और छूटती नहीं है, वैसे ही हमारा प्यार भी छूटने वाला नहीं है। दूसरा पद, मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे ऊधो नाही परत कही। गोपियां कह रही हैं कि हे उद्धव, हमारे मन की बात तो मन में ही रह गई, अब जाकर के अपने मन की बात किससे कहूँ, कहते हुए भी तो नहीं बनता है, किस प्रकार से कहूँ। अवधि आधार आस आवन की, आवन यानी आगमन, उनके आगमन की जो आशा थी वही हमारी जिंदगी, हमारी जिंदगी का आधार है, हमारे जीवन का आधार है। और उसी के बल पर हमने तन और मन की व्यथा यानी व्यथा को सह लिया है, कष्ट को सह लिया है। और अब इन जोग संदेशन सुनि सुनि, अब आप जो ये योग के संदेशे हमको दे रहे हैं उनको सुन सुनकर हम जो वियोगी गोपियां हैं उनकी जो व्यथा है और बढ़ रही है, हम विरह की ज्वाला में जलने लगे हैं। और चाहती हुती गुहारी जितते, हम जिससे प्रार्थना करना चाहते थे कि कृष्ण को वापस लाने में हमारी मदद करो और कृष्ण को वापस लाओ किसी प्रकार से, और उधर से ही हमको एक दूसरी ही बात बताई जा रही है कि कृष्ण के प्रेम को छोड़ दो और वैराग्य ले लो, योग धारण करो। सूरदास अब धीर धरें क्यों मर्यादा न लही। गोपियां कह रही हैं कि अब किस प्रकार से धैर्य धारण किया जाए, किस प्रकार धीरज रखा जाए, क्योंकि कोई सीमा ही नहीं रही। हम तो सगुण ब्रह्म के उपासक हैं, हम तो कृष्ण के प्रेम की दीवाने हैं और आप हमको योग सिखा रहे हैं, निर्गुण की उपासना सिखा रहे हैं। तीसरा पद, hamare Hari Haril ki lakari. हारिल एक पक्षी होता है कबूतर की तरह हरे रंग का, जिसके विषय में कहावत है कि वह या तो ज़मीन पर उतरता नहीं है और उतरता है तो अपने पैर में एक लकड़ी दबाए रहता है। गोपियाँ कह रही हैं कि उनके लिए भगवान कृष्ण का प्रेम हारिल पक्षी की लकड़ी की तरह है। जैसे वह लकड़ी के बिना जमीन पर नहीं उतरता, उसी प्रकार से गोपियां भी कृष्ण के प्रेम को नहीं छोड़ सकती। मन क्रम वचन नंद नंदन उर, यह दृढ़ करी पकड़ी। मन से, आचरण से, वाणी से नंद नंदन यानी भगवान कृष्ण को उन्होंने अपने हृदय में बसा रखा है, उनका प्रेम पकड़ रखा है। और कैसे पकड़ रखा है? मजबूती के साथ में पकड़ के रखा हुआ है। जागत सोबत स्वप्न दिवस निशि, जागते हुए सोते हुए सपने में, दिवस यानी दिन में, निशि यानी रात में, कान कान जकरी, जकरी का मतलब होता है रटती रहती हैं वे गोपियां। कान कान यानी कि हे कृष्ण, हे श्री कृष्ण, रटती रहती हैं, जपती रहती हैं। सुनत जोग लागत है ऐसो। गोपियां कह रही हैं कि हम, आप हमको योग का संदेश दे रहे हैं, ये जोग जो है हमको ऐसे लगता है, जब आप कहते हैं तो हमको ऐसे सुनाई देता है जैसे कि हमने कोई कड़वी ककड़ी खा ली हो, ककड़ी यानी कि ककड़ी खा ली हो, तो मुंह कड़ुआ हो जाता है, बेस्वाद हो जाता है। उसी प्रकार से योग शब्द भी हमको बेस्वाद लगता है, उसमें हमारी कोई रुचि नहीं है। सुतो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी न करी। आप कैसी ये बीमारी हमारे लिए ले आए, व्याधि यानी बीमारी, रोग, कैसी बीमारी आप ले आए हैं, कैस, कैसा बवाल ले आए हैं आप। सु यानी कि वह, वह कैसा, कैसा बवाल आप लेकर के आ गए, जो हमने न कभी देखा, न किसी के को कहते हुए सुना और ना ही हमने किया। ये योग हमारे लिए वैसा ही है। यह तो सूर तिने लय सौंपो। गोपियां कह रही हैं कि योग तो आप जाकर के उनको सौंपिए जिनके मन चक्री, जिनका मन चंचल है, जो एकाग्र नहीं होते, एक निष्ठ नहीं होते, एक के प्रेम में जो नहीं बंधे हैं, कभी इसको प्यार करते हैं, कभी उसको प्यार करते हैं, लेकिन हम तो कृष्ण के दीवाने हैं, हमारे लिए योग बेकार है। चौथा पद, इस पद में गोपियां भगवान कृष्ण के संबंध में उद्धव से कह रही हैं कि हे उद्धव, भगवान कृष्ण राजनीति पढ़कर आए हैं, ऐसा मुझे आपने जो समाचार सुनाए और आपने जो बातें की उनको सुनकर के समझ में आ रहा है। मधुकर भ्रमर यानी भंवरे को कहते हैं। सूरदास के भ्रमर गीत में उद्धव के लिए मधुकर, भ्रमर ये शब्द प्रयोग किए गए हैं। तो गोपियां उद्धव को संबोधित करके कृष्ण के विषय में ये राय रख रही हैं कि कृष्ण राजनीति पढ़ाए हैं। एक अति चतुर होते पहले ही, होते यानी कि थे। एक तो वे पहले ही बड़े चालाक थे, चतुर थे, और अब उन्होंने गुरु ग्रंथ पढ़ लिए हैं। गुरु यानी कि बड़े, गुरु का विलोम होता है लघु यानी छोटे। तो गुरु ग्रंथ पढ़ लिए हैं, बड़े बड़े ग्रंथ उन्होंने पढ़ लिए हैं। एक तो पहले ही चतुर थे, चालाक थे, और अब उनकी चतुराई चालाकी की कोई सीमा नहीं है। चतुराई चालाकी बढ़ गई है क्योंकि उन्होंने बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लिए हैं। और बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी, जोग संदेश पठाए। हम समझ गए हैं, हम जान गए हैं कि उनकी बुद्धि बढ़ गई है, नहीं तो भला वे योग का संदेश हमें क्यों भेजते। पठाए मतलब भेजे। उन्होंने हमको योग का संदेश भेजा है उद्धव के माध्यम से, तो इससे हम समझ गए हैं कि उनकी बुद्धि बढ़ गई है। ऊधौ भले लोग आगे के, गोपियां कह रही हैं कि हे उद्धव, आगे के यानी कि पहले के पुराने लोग बहुत अच्छे थे, पुराने लोग बहुत भले थे, बड़े सज्जन थे। परहित डोलत धाये, जो दूसरे के हित में यानी कि परोपकार में, दूसरे के कल्याण के लिए, दूसरे की भलाई के लिए इधर उधर डोलते थे, मतलब इधर उधर जाते थे और दौड़ पड़ते थे। धाये मतलब दौड़े, दौड़ पड़ते थे। दूसरे के हित की चिंता करते थे, दूसरे की भलाई की चिंता करते थे। वे पुराने लोग, पिछली पीढ़ी के लोग बहुत अच्छे थे। अब अपने मन फेर पाई हैं, चलत जूहते चुराए। गोपियां कह रही हैं कि अब हमको कृष्ण से वो अपना हृदय वापस चाहिए, वो हृदय हमको कृष्ण से वापस चाहिए, वो हमको उनसे वापस लेना है जो वे जाते समय चुरा कर के ले गए थे। उन्होंने हमारा दिल चुराया था और अब हमको वो अपना दिल वापस चाहिए।
ते क्यों अनीति करें आपुन, जे और अनीति छुड़ाए। गोपियां कह रही हैं वे भगवान कृष्ण जिन्होंने दूसरों की अनीति छुड़ाई, यानी कि जिन्होंने कंस के अन्यायकारी अत्याचारी शासन को समाप्त किया, प्रजा को कंस की अनीति से, अत्याचार से मुक्त कराया, वे स्वयं क्यों अनीति कर रहे हैं। अनीति क्या है कि वो गोपियों का हृदय चुरा करके ले गए और अब उनका हृदय वापस नहीं कर रहे।
सूरदास के चार पदों की व्याख्या हमने पढ़ी। व्याख्या से पहले संदर्भ और प्रसंग लिखना होता है। संदर्भ वह होता है जिसमें बताया जाता है कि पद्यांश कहाँ से लिया गया है। तो आपका ये पद्यांश सूरदास द्वारा रचित सूरसागर के भ्रमर गीत से लिया गया है और क्षितिज भाग दो पुस्तक में पाठ एक है सूरदास। उस सूरदास पाठ में ये पद संकलित है, वहाँ से लिया गया है। प्रसंग क्या है कि गोपियों को छोड़कर भगवान कृष्ण मथुरा चले गए हैं, गोपियां उनकी विरह में व्याकुल हैं। तब भगवान कृष्ण ने अपने सखा, अपने मित्र उद्धव को गोपियों को समझाने के लिए भेजा है। उद्धव जाकर के गोपियों को बताते हैं कि सगुण साकार ब्रह्म की उपासना की बजाय वे निर्गुण ब्रह्म, निराकार ब्रह्म को माने और योग साधना करें, क्योंकि इसी से उनको मोक्ष की प्राप्ति होगी और उनका कल्याण होगा। लेकिन गोपियां तो कृष्ण के प्रेम में दीवानी हैं, वे उद्धव को प्रत्युत्तर देती हैं कि उन्हें निराकार ब्रह्म पसंद नहीं है, वे सगुण साकार ब्रह्म की ही उपासना करेंगी और योग साधना नहीं करेंगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा? उम्मीद है कि इससे आपकी तैयारी, पाठ की तैयारी अच्छी होगी। आगे भी हम ये क्षितिज भाग दो के सभी पाठों पर वीडियो लेकर के आएंगे और इस पाठ के प्रश्न उत्तर का भी एक वीडियो शीघ्र अपलोड करेंगे।
तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन को दबा लीजिए ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। बहुत धन्यवाद।